दोस्तों इस Video में बताने वाले हैं fastag का recharge kaise kare phonepe से, बिल्कुल नया तरीका। अगर आप भी fastag का recharge करना चाहते हैं तो phonepe से काफी आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों आपकी गाड़ी में किसी भी बैंक का fastag लगाओ, सभी fastag का recharge आप आसानी से phonepe से कर सकते हैं। कैसे phonepe से fastag का recharge करना है इस Video में आपको दिखाने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप। आप इस Video को पूरा जरूर देखिएगा। इस Video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पर हम fastag का recharge करने के लिए phonepe ऐप का यूज करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको अपना phonepe ऐप को ओपन कर लेना है। अगर आपके मोबाइल में phonepe ऐप नहीं है तो इसको डाउनलोड कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अब दोस्तों fastag का recharge करने के लिए क्या करना है, आपको यहाँ पर देख सकते हैं रिचार्ज एंड पे बिल्स का एक ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन मिलेगा सी ऑल का, तो आपको सी ऑल वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जिसे आप सी ऑल वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं रिचार्ज का एक ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको fastag recharge का। तो आपको क्या करना है, fastag recharge वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जिसे आप fastag recharge वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आपके पास कुछ इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको सभी बैंक का fastag शो करेगा। आपका जिस भी बैंक का fastag है उसे आपको यहाँ पर ढूंढ लेना है। अगर आपका fastag है HDFC bank का तो आपको HDFC bank के ऊपर क्लिक करना है। अगर आपका ICICI bank का fastag है तो आपको ICICI bank fastag के ऊपर क्लिक करना है। अगर आपका SBI bank का fastag है तो आपको SBI bank के ऊपर क्लिक करना है। जिस भी बैंक का आपका fastag होगा यहाँ पर आपको उसे सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों जिस fastag का हम recharge करने वाले हैं वह जो है ICICI bank का fastag है, यानी जो गाड़ी में fastag लगा है वह जो है ICICI bank का fastag है। ये आपको कैसे पता चलेगा, तो जो आपकी गाड़ी में fastag लगा है उस पर दोस्तों देखिएगा तो उस fastag के कॉर्नर में आपको जो है छोटा सा बैंक का नाम मिल जाएगा। तो जिस बैंक का नाम लिखा होगा वही बैंक का fastag आपके गाड़ी में लगा है, वह जो है ICICI bank का है। तो हम इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। आपका जो भी होगा उसे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं बोला जा रहा है एंटर व्हीकल नंबर, तो जो गाड़ी का नंबर होता है उस नंबर को आपको डाल देना है, यानी जो व्हीकल नंबर है उसे आपको यहाँ पर डाल देना है। व्हीकल नंबर डालने के बाद एक ऑप्शन है कंफर्म का, तो आपको कंफर्म वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जिसके नाम से भी गाड़ी का fastag होगा उसका नाम शो करेगा। अभी fastag में कितना बैलेंस है यहाँ पे शो करेगा। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं रिचार्ज करने का ऑप्शन मिल चुका है। कितना का भी आपको रिचार्ज करना है उसे यहाँ पर आपको डाल देना है। जैसे यहाँ पर ऑटोमेटिक एक हजार ले लिया है। अगर आपको सौ रुपया का रिचार्ज करना है, दो सौ का रिचार्ज करना है, पाँच सौ, हजार, जितना का भी आपको रिचार्ज करना है उसे आपको डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है प्रोसीड टू पे का, तो आपको प्रोसीड टू पे वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जिसे आप प्रोसीड टू पे वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं पेमेंट करने का पेज ओपन हो जाएगा। अब जो भी आपके phonepe में बैंक अकाउंट ऐड होगा, जिससे आप यहाँ पर पेमेंट करना चाहते हैं उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है और नीचे एक ऑप्शन है पे का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर यूपीआई पिन आपको डाल देना है और दोस्तों यहाँ पर आपको पेमेंट कर देना है। जिससे दोस्तों यहाँ पर आप पेमेंट करेंगे तो यहाँ पर आपका जो है पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों हमारा जो है पेमेंट फेल हो गया है, क्योंकि दोस्तों मैंने यहाँ पर जो है गलत यूपीआई पिन डाल दिया था। तो अगर आप सही यूपीआई पिन डालेंगे आपका जो है fastag का रिचार्ज सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद आप चेक करेंगे fastag बैलेंस में, तो दोस्तों आपका fastag बैलेंस ज्यादा शो करेगा जितना का भी आप रिचार्ज किए होंगे। इस तरह से आप फोन पे से fastag का रिचार्ज कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में।